हेलो स्टुदेंट्स दिस इज परवेशनेन और वेलकम तो माई चैनल लिव तू लर्ण तोड़े वी विल डिस्कुस दा सोलुशन्स ओफ चैप्टर वर्क वी डू चैप्टर ट्वैल क्लास थर्ड इवियस और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको आने वाली हर नई वीडियो की नोटिविकेशन सबसे पहले मिलेगी फर्स्ट केस्टन इज फिलिंग दा ब्लैंक्स उपर फिलिंग दा ब्लैंक्स दिये गए हैं जिनको आपको फिल करना है फर्स्ट दा डैश एड दा टी स्टॉल गेव सत्विंदर एक अप ओफ टी वर्कर जो टी स्टॉल पे वर्कर काम करता है उसने उसको चाय दी थर्ड, teacher's sandal is broken, she is going to dash to get it repaired, teacher की sandal टूटी हुई है, अगर उसको उसको repair कराना है, तो वो kobler के पास ही जाएगी, so filling the blank में आएगा, kobler, रामूलू, the dash, has come with his fruit cart, fruit seller, fruit cart कों लेके आएगा, fruit seller, नामू, the dash, has laid out his shop, but home will he shave, रामूलू ने अपनी shop खोली है, लेकिन वो shave किसकी करेगा, शेव तो बारबर करता है, so filling the blank में बारबर आएगा, match these community helpers with the work they do, community helper को जो काम करते हैं, उनसे match करना है, firefighter puts out fire, आग को बुजाता है, policeman catches thieves, चोरों को पकड़ता है, tailor stitches clothes, कपड़े सीलता है, washerman, washes and iron clothes, जो धोबी होता है, वो कपड़ों को धोता है, और प्रेस करता है, soldier, हमारे देश की रक्षा करते हैं, guards the country, kobler, man's shoes, जो हमारे shoes फट जाते हैं, उनको ठीक करता है, सीलता है, sweeper, cleans the surroundings, sweeper जो हमारे आसपास का area है, उसकी सफाई करता है, so, ये community helpers हैं, जिनको जो वो काम करते हैं, उनसे आपको match करना है, question is, what kind of work do people in your neighborhood do, what are these workers called, आपके आसपास में, लोग किस तरह का काम करते हैं, और उन्हें क्या कहते हैं, पहले table में, what they do, वो क्या करते हैं, और उन्हें क्या कहते हैं, repair cars and scooter, जो car और scooter को repair करता है, उसको mechanic कहते हैं, give medicines to patients, जो दवाई देता है, मरीजों को, उसे doctor कहते हैं, educates students, जो विद्यार्थियों को शिक्षा देते हैं, उन्हें शिक्षित करते हैं, उन्हें teacher कहते हैं, collects and delivers letters, जो हमारे तक letter पहुंचाता है, और हमसे letter collect करता है, उसे postman कहत हैं, डाक किया, repairs electrical devices, जो बिजली के उपकरण है, उनको ठीक करते हैं, उन्हें electrician कहते हैं, sells fruits on the push cart, ठेलागाडी पे जो fruits बेचते हैं, उन्हें fruit seller कहते हैं, next is, write the names of any five buildings and the work done in them, आपके आसपास कोई भी 5 buildings के आपको नाम लिखने हैं, और वहाँ पे क्या काम होता है, वो लि treatment of patients होता है, और vaccination of children, और बच्चों को टिका लगाया जाता है, टिका करण किया जाता है, post office, collect and delivers letters, hotel, visitors, stay and eat food, hotel में लोग ठैरते हैं, खाना खाते हैं, school, educate the students, school में बच्चों को सिक्षित किया जाता है, bank, withdrawal and deposit of money, give loans, bank में हम पैसे जमा करा सकते हैं, पैसे निकलवा सकते हैं, और अगर हमें loan की आवशक्ता है, गाड़ी खरीदने के लिए, घर खरीदने के लिए, या शिक्षा के लिए, तो वो भी हमें bank से मिल सकता है, दिपाली जो लड़की है, वो अपने घर में क्या-क्या काम करती थी, cleaning house, घर की सफाई, टेक हर brother and sister to school, अपने भाई-बेन को स्कूल लेके जाती थी, कपड़े दोती थी, washing utensils, अपनी मदर के काम में help कराती थी, helps her mother in her work, रेडियो सुनते थी, शाम को, listening radio, cook's food, और खाना पकाती थी सब के लिए, next question is, which of your family members do work but do not get money for it, आपकी family में कौन कौन से member ऐसे हैं, जो काम तो करते हैं, लेकिन उस काम के लिए उन्हें पैसे नहीं मिलते, mother cooks food, cleans house and sister helps her in doing so, mother खाना पकाती है और बहन उसकी help करती है मदर की, घर की सफाई में, जो भाई है वो बाजार से सामान लेके आते हैं, और इन सब कामों के लिए उन्हें कोई पैसा नहीं मिलता, next is, write what work is done in the school, आपको वो सब काम लिखना है जो स्कूल में होता है, सुबह सुबह morning prayer होती है, उसके बाद जब आपका गिम का प्रिड आता है, तो आप खेलते हैं, children play, आप पढ़ते हैं, study, good habits are taught to children, आपको अच्छे-च्छी आजबते सिखाई जाती हैं, monthly and yearly examination, और आपके महीने में और year के end में half yearly exam होते हैं, dancing and singing competitions, annual festival, और शमय-शमय पे आपके नाच गाने के प्रतियोगिताएं होती हैं, annual festival होता है, art and craft activities are done by children, और आप तरह-तरह की art and craft के activity करते हैं, जिनमें आपको पुरुसकार भी मिलता है, तो यह सब work school में किये जाते हैं, next question is, do you also do household work, if yes, what, क्या आप भी घर के काम करते हैं, और अगर करते हैं, तो कौन-कौन से करते हैं, yes, I also do household work, first, helping mother in cleaning the house, अपनी मदर की help करते हैं, घर को साफ रखने में, filling empty water bottles, अगर पानी की बोटल खाली हो जाते हैं, उनको fill करते हैं, help father in gardening, father की help करते हैं, gardening करने में, taking cooked food from the kitchen for my grandparents, और अपने दादा-दाई-जी के लिए, जो खाना बन जाता है kitchen में, उनको serve करते हैं, उनको खिलाते हैं, यह सब काम में घर पे करते हैं, वो इसके अलाव भी अगर आप कोई घर में काम करते हैं, वो भी आप इसमें add कर सकते हैं, Next question is, given below are some daily activities, show on the face of clock, at what time of the day you do them, यह इसमें clock के नीचे कुछ activity लिखी गई हैं, आपको clock में time show करना है, कि वो activity आप दिन में किस चमय करते हैं, सुबह, 7 o'clock, wake up in the morning, 8 o'clock, go to school, return from school, 2 o'clock, sit down to study at home, 4 o'clock, go to play, 6 o'clock, sleep at night, 10 o'clock, Next is, solve the riddles, I work in a hospital or clinic, मैं hospital या clinic में काम करता हूँ, बताओ कौन हैं, डॉक्टर, I work in a post office, post office में कौन काम करता हैं, Postman, I may be found at the police station, police station में कौन मिलता है, policeman, you can find me, ने, bakery, बेकरी में कौन मिलता आपको, बेकर, जो वहाँ पे काम करता है, so next question is, find out from your grandparents, what work they did when they were children, आपको अपने दादा दादी से पूछना हैं, कि जब वो बच्चे थे तो वो किस तरह का काम करते थे, cooking foods, collecting cow dung and making cow dung cakes, गाएं का गोबर collect करते थे, उसे उपले बनाते थे, collecting wood from jungle, जंगल से लकडिया लेके आते थे, grazing cows और गाएं को चराते थे, उनको खाना खिलाते थे, next is, activity करनी है ये आपको, आपको अपने आसपास के निवी उन दो बच्चों से बात करनी है, जो school नहीं जाते, आपको उनका नाम लिखना है, और वो किस कार्ण से school नहीं जाते हैं, वो आपको इसमें mention करना है, name of the first child, reason for not going to school, name of second child, reason for not going to school, और वो आपको दीगें जिन्हें पर लिखना है, so students, उमिद आपको सभी questions अच्छे से समझाए होंगे, so please like, share and comment the video, subscribe the channel and press the bell icon, और बाकी की जो युवियस की वीडियो हैं, उनका link भी description box में दिया गया है, description box में click करके आप उन video को देख सकते हैं, और बाकी chapter भी समझ सकते हैं, और अपना homework complete कर सकते हैं, thank you